हेलो फ्रेंड पॉपुलर टीवी सीरियल अनुपमा के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि कपारिया हाउस में मचने वाला है हरकम क्योंकि कपारिया हाउस में होने वाली है फैमली लॉयर की एंट्री और वो देने वाले हैं कपारिया हाउस के लोगों को स आखिर ऐसी क्या बात है वो दोस्तों हम आपके साथ शेयर करेंगे लेकिन उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल टैली बूम को सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें तो दोस्तों शो के अपकमिंग ट्विस्ट में आप सब को देखने को मिलेगा कि कपाडिया हाउस में बर्खा जो है वो अपनी हुकूमत कायम कर रही होगी और अपने राजपाट के सपने बुन रही होगी कि फाइनली अनुज और अनुपमा तो ग गया था और उसने अनुज को अनुपमा के खिलाव भर्का दिया है और कहा है कि अनुपमा अपनी लाइफ में मूव आउन कर चुकी है तो वापिस लोड के तुम मत आना उसकी लाइफ में और अनुज कपाडिया जो है वो बंडाज के जाल में फस चुका है और जिस जादा तूट चुका है और दुखी भी तो जब ये बात बर्खा को पता चलेगी तो वो काफी जादा खुश होगी कि आखिरकार अनुस तो बापिस आने से रहा और अनुपमा ने भी कर ली है अपनी नई शुरुआत अपनी डैंस अकैडमी खोल कर यानि कि ये तो कन्फरम ह को चुका है कि ना तो अनुझ आएगा और ना अनुपमा वापिस तो अब सब कुछ मेरा होगा तो वो इसी बात का जश्न मनाएगी बट वहीं उसके जश्न में रोडा पढ़ने वाला है क्योंकि उसके जश्न में भंग डालने के लिए कपाडिया हाउस में पहुच जाएं अंकुछ भाई बस बिजनिस को समालने में अनुपमा की बस मजद करेंगे और उससे ज़्यादा उनका कोई हक नहीं होगा अनुझ कपारिया के बिजनिस पर तो दोस्तों ये सारी सच्चाई का खुलासा होगा विलन बर्खा भावी के सामने तो उनके सारे अर्मान और कमिंग एपिसोड में जल्द ही ये खुलासा होगा और सच्चाई आएगी सामने तो दोस्तों आप सब कितने एकसाइटेड हैं इस दिलचस्प मोड को देखने के लिए कहानी में हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो व